मानव भूगोल के क्षेत्र, उपक्षेत्र, उसके दायरे की बात करें तो हमें पुनः ख्याल करना होगा कि यह एक बहुत लंबे क्रमिक विकास के अध्ययन का विषय है और समय के साथ साथ इसका संबंध अन्य विषयों से भी होने लगता है। इसमें जो अनेक परिवर्तन हुए, उसमें उसके संबंध अन्य विषयों से बढ़े और साथ ही ये भी देखना या सोचना ज़रूरी है कि ये जो दूसरे विषयों के साथ बढ़ते संबंधों का परिणाम ये भी हुआ कि मानव भूगोल का अपना खुद का क्षेत्र बहुत व्यापक होता चला गया। इसका जो मुख्य बिंदु रहा इसके क्षेत्र उपक्षेत्र का इसमें मूल रूप से जनसंख्या या मानव इसका केंद्र बना रहा। इसे हम अनेक पक्ष इसको इसमें शामिल किए जा सकते हैं, शामिल कर सकते हैं। उदाहरण के लिए सबसे पहला प्रदेश की जनसंख्या, उसकी क्षमता और मानव भूमि का अनुपात। ये प्रदेश शब्द का अर्थ यहाँ कोई राज्य नहीं है, प्रदेश का अर्थ है एक क्षेत्र। क्योंकि यदि हमें किसी इन बातों पर जनसंख्या का प्रभाव या जनसंख्या की क्षमता और उसका भूमि से उसका अनुपात यदि इसका अध्ययन करना है तो किसी एक निश्चित क्षेत्र को हमें लेना होगा। तो इस प्रकार पहला बिंदु प्रदेश की जनसंख्या, उसकी क्षमता और मानव भूमि का अनुपात। दूसरा बिंदु है प्रदेश के सांस्कृतिक साधनों का मूल्यांकन। तीसरा बिंदु मानव समुदाय द्वारा प्राकृतिक संसाधनों के उपयोग से निर्मित सांस्कृतिक भूमि स्वरूप। इसके विस्तार पर हम बाद में जाएँगे, पर अभी आपको समझ लेना है कि तीसरा बिंदु है मानव समुदाय द्वारा प्राकृतिक संसाधनों के उपयोग से जो निर्मित हुआ है, जो भूमि स्वरूप निर्मित हुआ है, उसका सांस्कृतिक पहलू हमको देखना होगा, देखना होता है इस विषय में। और चौथा बिंदु है प्राकृतिक व सांस्कृतिक वातावरण के क्रियात्मक संबंध से उत्पन्न मानव वातावरण का स्वरूप। मैं पुनः दोहरा दूँ, प्राकृतिक व सांस्कृतिक वातावरण के क्रियात्मक संबंध से उससे जो उत्पन्न हुआ है नया संबंध, तो मानव वातावरण का स्वरूप किस रूप में बदला, यह भी इसका एक क्षेत्र है, अध्ययन का क्षेत्र है। और अंतिम पहलू, अंतिम पक्ष, भौगोलिक सांस्कृतिक वातावरण में समायोजन का समय के साथ विकास और इतिहास, यानी भौगोलिक सांस्कृतिक वातावरण में संबंधों के समायोजन का समय के साथ विकास और उसका इतिहास। इस प्रकार यदि हम बात करें कि मानव भूगोल के क्षेत्र उप क्षेत्र क्या हैं तो ये पाँच बिंदुओं पर मोटा मोटा हमको अध्ययन करना होता है। मानवीय क्रियाकलापों का एक प्रदेश स्तर पर अध्ययन मानव भूगोल का विषय क्षेत्र कहलाता है। हम जब बात कर रहे हैं विषय क्षेत्र की तो इस बात को ख्याल रखें कि किसी एक स्थानीय स्तर पर अध्ययन किया जाए, ये मानव भूगोल का विषय क्षेत्र है। किसी एक प्रदेश का, पूरे विश्व का नहीं, किसी एक क्षेत्र का। वहीं तो मानव भूगोल में हम क्षेत्रीय अध्ययन करते हैं, क्षेत्रीय पर्यावरण का, क्षेत्रीय मानव परिवर्तन का अध्ययन करते हैं। मानव एक स्वयं में बड़ा स्वतंत्र भौगोलिक कारक है और जो प्रकृति प्रदत्त संसाधनों का प्रयोग कर उनका विकास करता है, जो प्रकृति ने जो दिया है उसे, उसका वो उपयोग करता है। जैसे प्रकृति ने उसे वन दिए हैं, प्रकृति ने उसे ज़मीन दी है, पानी दिया है, ऑक्सीजन दिया है, और भी न जाने क्या क्या है प्रकृति का। तो इसका समुचित उपयोग कर अपना विकास करता है, ये मानव की एक स्वाभाविक प्रवृत्ति है। अपने रहने के लिए घर बनाएगा, यातायात के लिए साधन, कृषि के लिए नहरें, पहाड़ों से आवागमन के लिए सुरंग बनाकर वह प्रत्येक प्राकृतिक तत्व को अपने अनुकूल कर लेता है। यहाँ से शिमला जाना असंभव, क्योंकि शिमला की जो ऊंचाई है और यहाँ से जो दूरी है, रास्ते में अनगिनत नदियाँ आएँगी, अनगिनत पहाड़ हैं और न जाने कितनी तरह की बाधाएँ हैं, घने जंगल हैं, घाटियाँ हैं। अब इन सबसे रास्ता निकाल कर शिमला पहुँचने के लिए वातावरण को हमको अनुकूल करना पड़ेगा। ये वातावरण की अनुकूलता से हमारा क्या तात्पर्य है? वातावरण की अनुकूलता का अर्थ है कि हम ऐसा कुछ करते हैं जिससे कि यहाँ से शिमला जाने के रास्ते में जो भी प्राकृतिक बाधाएँ हैं उन्हें हम ओवरकम करें, उन्हें हम पार करें और इस बात को संभव बनाएँ कि हम शिमला जा सकते हैं। और संभव बनाने के लिए ये ज़रूरी है कि आने वाले रास्ते की प्राकृतिक बाधाओं को हम नियंत्रण में कर लें, उसको अनुकूल बना लें। जो रास्ते के जो प्राकृतिक तत्व हैं उसे अपने अनुसार अपनी ज़रूरत के अनुसार ढाल लें। मानव की बौद्धिक क्षमता इसी में तो लगती है और ये बौद्धिक क्षमता से निर्मित प्रत्येक भूदृश्य को मानव के सांस्कृतिक विकास की संज्ञा दी गई है। यानी हम जो भी करते हैं, अपना बुद्धि लगाकर, जितना भी निर्मित करते हैं, अपनी बुद्धि लगाकर, यही तो सांस्कृतिक विकास कहलाएगा, जिसमें हम मकान बनाते हैं, निर्माण करते हैं विभिन्न तरीके के, चाहे परिवहन की व्यवस्था करते हैं, आदि आदि। तो ये बहुत समझने की बात है कि बौद्धिक क्षमता से निर्मित दृश्य को मानव के सांस्कृतिक विकास की संज्ञा दी गई है। मानव भूगोल के अंतर्गत इन सभी क्रियाओं का जिसने प्राकृतिक वातावरण को आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक बनाने में सहयोग किया है, उसका अध्ययन किया जाता है। यानी जो पूर्व में हमने परिभाषाएँ दी थी या पढ़ी थी या देखी थी, इन परिभाषाओं का निचोड़ यहाँ पर है, जिसमें कहा जा रहा है कि मानव भूगोल क्या है। मानव भूगोल वह विषय है जिसमें हम मानवीय क्रियाओं का, जिसने प्राकृतिक वातावरण को आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक बनाने में सहयोग दिया, हम उसका अध्ययन करते हैं। ज्ञान के विकास के साथ मानव भूगोल के क्षेत्रों और उप क्षेत्रों का जन्म हुआ। ज्ञान के विकास के साथ मानव भूगोल के क्षेत्र और उप क्षेत्रों का जन्म हुआ। इसी से मानव भूगोल के विभिन्न पक्षों का हम ज्ञान प्राप्त करते हैं, उनसे सहायता मिलती है और क्षेत्र उपक्षेत्र का अध्ययन मानव भूगोल का एक एक अहम हिस्सा माना जा सकता है। यदि हम उसके क्षेत्र और उपक्षेत्र की बात करें तो आप देखेंगे कि भूगोल के क्षेत्र में करीब छह तरीके के मानव भूगोल के क्षेत्र हैं, यानी छह दायरे हैं, छह अलग अलग उसके क्षेत्र हैं भूगोल के, जिसमें काम किया जाता है। पहला कहलाता है सामाजिक भूगोल। सामाजिक भूगोल में उसका उपक्षेत्र यदि हम देखें तो सामाजिक भूगोल के पाँच उपक्षेत्र हैं। व्यवहारवादी भूगोल, सामाजिक कल्याण का भूगोल, सांस्कृतिक भूगोल, ऐतिहासिक भूगोल और चिकित्सा भूगोल। ये पाँचों उपक्षेत्र मानव भूगोल के सामाजिक भूगोल का हिस्सा हैं।
और ये जो सामाजिक और ये इसमें किन विषयों की मदद से अध्ययन में सुविधा होती है? यदि हमें सामाजिक भूगोल पढ़ना है, भूगोल, मानव भूगोल के सामाजिक भूगोल को समझना है तो हमें अपने को मनोविज्ञान से भी जोड़ना पड़ेगा, अर्थशास्त्र भी समझना पड़ेगा, मानव विज्ञान, इतिहास और महामारी विज्ञान का भी अध्ययन आवश्यक होगा। ये सामाजिक भूगोल के पूरक हैं एक तरीके से, जिसके ज्ञान के बिना, इन विषयों के अधूरे ज्ञान के बिना या इन विषयों के ज्ञान के बिना सामाजिक भूगोल ठीक तरीके से समझा नहीं जा सकता। ठीक तरीके से मानव और पर्यावरण के बीच का जो पारस्परिक संबंध है, उसका विश्लेषण ठीक नहीं हो पाएगा। ऐसे ही दूसरा मानव क्षेत्र, मानव भूगोल का क्षेत्र है नगरीय भूगोल, जिसमें हम मूलतः क्या पढ़ते हैं? नगर नियोजन, नगर कैसे बनते हैं, कैसे उनकी व्युत्पत्ति होती है, कैसे उनका उदय होता है, फिर उदय के बाद विकास होता है और अंततः वे जाके महानगर और आदि आदि का रूप लेते हैं और उनका योजना कैसे बनती है, कार्यान्वयन किस तरीके से होता है, ये नगरीय भूगोल में होता है। तीसरा जो भूगोल है, मानव भूगोल का क्षेत्र, वो कहलाता है राजनीतिक भूगोल। इसमें जैसा शब्द से स्पष्ट है, राजनीतिक संबंधी बातें, और इसके लिए हमें राजनीतिक ज्ञान, राजनीति विज्ञान, पॉलिटिकल साइंस के अध्ययन की ज़रूरत है, तब जाके हमें राजनीतिक भूगोल के बेहतर अध्ययन में मदद मिलेगी। ये राजनीतिक भूगोल का ही हिस्सा है, एक उप क्षेत्र कहलाता है सैन्य भूगोल। सेना को राजनीति से जोड़ा क्यों गया है? सेना जो है वह हमेशा दूसरे देश के लिए उसका उपयोग होता है। सामान्यतः सेना का संबंध अन्य देश से होता है, अन्य देश से लड़ाई, अन्य देश से रक्षा, अन्य देश से युद्ध आदि आदि। और जब अन्य देश की बात करते हैं तो राजनीति जरूर आती है। तो इसलिए हमें राजनीति भूगोल को समझने के लिए सैन्य विज्ञान समझना होगा, ये अत्यावश्यक है, और राजनीति विज्ञान तो समझना ही आवश्यक है। चौथा मानव भूगोल का क्षेत्र है जननांकी। पांचवा है जिसमें चौथे में जनसंख्या भूगोल हम पढ़ते हैं, जनसंख्या के बारे में। तो जनसंख्या के बारे में यदि हमें पढ़ना है तो हमें जननांकी यानी डेटा संबंधी विषय जो है, इंटरप्रिटेशन डेटा का, सांख्यिकी की जानकारी, सांख्यिकी की एनालिसिस, ये हमें समझना ज़रूरी होगा, तभी हम जनसंख्या भूगोल का समुचित अध्ययन कर पाएँगे, समुचित निकर्ष, निष्कर्ष निकाल पाएँगे। अगला और पांचवा है आवास भूगोल, जिसमें ग्रामीण नियोजन की बात होती है और इसलिए ये विषय आवास भूगोल के लिए ज़रूरी है कि हम ग्रामीण नियोजन की जानकारी कुछ रखें, ये उसका सहयोगी विषय है। और अंतिम लेकिन शायद सबसे महत्वपूर्ण क्षेत्र मानव भूगोल का है आर्थिक भूगोल, क्योंकि जो भी विकास की बात हो रही है या होती है, पर्यावरण और मानव के बीच के संबंध में विकास जो है वो विकास का संबंध आर्थिक विकास से मूल रूप से जुड़ा हुआ है। तो आर्थिक विकास में कौन-कौन से उप क्षेत्र हैं, आर्थिक भूगोल में कौन-कौन से उप क्षेत्र हैं? संसाधन भूगोल, कृषि भूगोल, उद्योग भूगोल, विपणन भूगोल, पर्यटन भूगोल और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का भूगोल। दूसरे शब्दों में यदि आप देखें, मानव भूगोल के छह क्षेत्र हैं, जिसमें पहला जो सामाजिक भूगोल है उसके पाँच उप क्षेत्र हैं और आखिरी जो आर्थिक भूगोल जो शायद सबसे महत्वपूर्ण है उसके छह उप क्षेत्र हैं। तो मूल रूप से मानव भूगोल का अध्ययन एक अधिकतर क्षेत्रों में आर्थिक भूगोल को समझने के लिए होता है और इसके लिए आर्थिक भूगोल को की बेहतर समझ तभी हो सकती है जब उसके सहयोगी विषयों को हम पढ़ें, उसके सहयोगी विषयों का भी हम अध्ययन करें, जिसमें संसाधन अर्थशास्त्र है, कृषि विज्ञान, औद्योगिक अर्थशास्त्र, पर्यटन, यात्रा, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और व्यावसायिक अर्थशास्त्र भी है, जिसका विस्तार से बाद में हम अध्ययन करेंगे। मानव भूगोल का विषय क्षेत्र क्या है? अभी हमने जाना कि मानव भूगोल को कितने क्षेत्रों में बांटा गया है। अब हम ये देखें कि मानव भूगोल का दायरा क्या है, कहाँ तक मानव भूगोल की पहुँच है और कहाँ से मानव भूगोल छूट जाता है और कोई दूसरा विषय आ जाता है, यानी scope ऑफ HUMAN GEOGRAPHY, इसका स्कोप कितना है। विश्व के विभिन्न भागों में निवास करने वाले मनुष्यों में जो शारीरिक रचना है, जो वेशभूषा है, भोजन, गृह निर्माण, आर्थिक जीवन, और उनके जो जीवन यापन की शैली है, इसमें सब में विभिन्नता है। इन्हीं विभिन्नताओं का अध्ययन हम मानव भूगोल में करते हैं। बार बार इस बिंदु को ख्याल रखें कि मानव भूगोल में मूल रूप से हम विभिन्नताओं का अध्ययन करते हैं। और क्यों करते हैं? क्योंकि विभिन्नताओं की समझ हमें किसी निष्कर्ष पर ले जाती है। एक क्षेत्र के लोग दूसरे क्षेत्र से विभिन्न क्यों हैं? तो यही विभिन्नताएँ मानव भूगोल के अध्ययन का सबसे मूल क्षेत्र है। विश्व के अलग अलग भागों के लोगों की कार्यकुशलता, शिक्षा, कला, विज्ञान, स्वास्थ्य और तकनीकी विज्ञान धार्मिक मान्यताओं में पाई जाने वाली भिन्नता, ये मानव भूगोल का क्षेत्र है। एक स्थान का व्यक्ति उसके धार्मिक विश्वास कुछ हैं और दूसरे स्थान के व्यक्ति के धार्मिक विश्वास कुछ हैं, आखिर क्यों? क्या वह भौगोलिक परिस्थितियों से प्रभावित हैं ये इसके विश्वास? क्या पर्यावरण ने उनके इस विश्वासों को अलग अलग रखा? क्या यदि पर्यावरण एक ही रहता दोनों जगह का तो क्या उनके धार्मिक विश्वास भी एक ही रहते? या क्या पर्यावरण के कारण इनके विश्वास, धार्मिक विश्वास अलग अलग हैं? आदि आदि। ऐसे अनेकों अनेकों बिंदु हैं जिस पर मानव भूगोल में भिन्नता को लेकर अध्ययन किया जाता है। जब हम मानव विकास की बात करते हैं तो कहा जाता है कि पश्चिम यूरोप के लोग आविष्कारक प्रवृत्ति के हैं, ज़्यादा कार्यकुशल हैं। ये उदाहरण है। आप भी समझते हैं कि हम लोग पश्चिमी यूरोप के लोगों को जहाँ पर फ्रांस है, इटली, जर्मनी, इंग्लैंड, पुर्तगाल, स्पेन, ये देश जहाँ स्थित हैं, उस क्षेत्र को हम ऐसा मानते हैं कि वहाँ के लोग ज़्यादा आविष्कारक प्रवृत्ति के हैं, उनमें कुशल ज़्यादा अच्छा है और उसके विपरीत भूमध्य रेखा के लोग बड़े सुस्त और आलसी होते हैं। तो क्या इस, इसका मतलब ये हुआ ना कि भूगोल से मानव की आदतों का तात्पर्य है? उष्ण क्षेत्र है भूमध्य रेखा, शायद वहाँ के उष्ण वातावरण का असर वहाँ रहने वाले लोगों को सुस्त बना देता है। ये जो भिन्नता इसमें देखी है वह प्राकृतिक वातावरण के कारण हुई।
भूमध्य क्षेत्र उष्ण, गर्म है, इसलिए वहाँ के लोग शायद काले दिखते हैं, क्योंकि पूरे समय तेज सूरज की तेज किरणें गर्मी उसके ऊपर आती रहती हैं। और उल्टा पश्चिमी यूरोप भूमध्य रेखा से काफ़ी दूर है, इसीलिए शायद वहाँ के लोग गोरे रहते हैं। देखना यह है कि भूमध्य रेखा में एक के एक छोर से लेकर दूसरे छोर तक यदि वातावरण समान है और लोगों में, मानव में, इस भूमध्य रेखा के रहने वाले मानवों में कुछ भिन्नताएँ उसके बावजूद भी हैं तो उसके कारण क्या हैं? उसमें भी क्या कुछ भौगोलिक कारण निहित हैं? जलवायु की भिन्नता का प्रभाव दैनिक जीवन के काम में, दैनिक जीवन के पहनावे में और प्राकृतिक भिन्नता का असर सांस्कृतिक प्रगति में भी देखने को मिलता है। जैसा मैंने कहा, समान जगहों में रहने के बाद भी कुछ जातियाँ या मानव समूह ने बड़ी आधुनिक जीवन शैली अपना ली है। आधुनिक मशीनें हैं, औजारों का उपयोग कर रहा है और वहीं उसी तरह के क्षेत्र में रहने वाले कुछ अन्य मानव समुदाय पुराने तरीकों से जीवन यापन कर रहे हैं। आखिर क्यों? क्या भौगोलिक कारण है? क्या प्राकृतिक कारण है? यही मानव भूगोल के अध्ययन का क्षेत्र है। कुछ भिन्नताएँ या तो प्राकृतिक वातावरण के कारण हैं या मानवीय कार्य क्षमता के कारण भी हैं। आदमी की कार्य क्षमता एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र बदल जाएगी, तो आखिर बदली क्यों है? इसका भी गहन अध्ययन आवश्यक है। इन सबको देखें तो मानव भूगोल का क्षेत्र तो अत्यधिक व्यापक है। जैसा मैंने कहा कि इसका जो SCOPE है, इसका जो क्षेत्र है, दायरा है, बहुत ही ज़्यादा व्यापक है। विभिन्न विद्वानों ने इस संबंध में अलग अलग मत दिए और फ़ेमस जो प्रसिद्ध भूगोलवेत्ता हैं हंटिंगटन, उन्होंने तो कहा है कि भौतिक दशाओं का प्रभाव प्राकृतिक वनस्पति एवं जीव जंतुओं पर पड़ता है, यानी वातावरण का प्रभाव पड़ता है। प्राकृतिक परिस्थितियों का प्रभाव मानव की भौतिक आवश्यकताएँ, आधारभूत व्यवसाय और उच्च आवश्यक सामानों पर भी पड़ता है, ये समझने की बात है। विडाल डी ला ब्लाश, जिसका ज़िक्र पूर्व में दो तीन बार किया गया है, उन्होंने तो मानव भूगोल के विषय क्षेत्र को तीन भागों में एक तरीके से बांटा है। पहला भाग जिसमें जनसंख्या वितरण, घनत्व, जीविका के साधन, जनसंख्या घनत्व का संबंध आदि आदि, जनसंख्या वृद्धि, ये जिसमें पढ़ा जाए तो एक क्षेत्र तो मानव भूगोल का ये हुआ विडाल डी ला ब्लाश के अनुसार। दूसरा क्षेत्र सांस्कृतिक, पहला जनसंख्या या उससे संबंधित, दूसरा सांस्कृतिक या उससे संबंधित जिसमें वातावरण, समायोजन, गृह निर्माण सामग्री, अधिवास, रहने की शैली, सभ्यता और संस्कृति का विकास आदि आदि, कल्चर जिसे हम कहते हैं। तो दूसरा जो मानव भूगोल का विषय क्षेत्र विडाल डी ला ब्लाश के अनुसार है वह है सांस्कृतिक। और तीसरा क्षेत्र है उनके अनुसार भ्रमण एवं परिवहन में, मानव एवं पशु परिवहन, सड़कें, रेल, जल परिवहन आदि आदि। फ्रांस के जो भूगोलवेत्ता हैं डिमांजिया, उन्होंने बताया है कि इसमें इतिहास और मानव भूगोल में इतिहास और सामाजिक विज्ञान का संबंध है। प्राकृतिक पर्यावरण के अनुसार मानव अपना जीवन व्यतीत करता है। ये लाइन, ये पंक्ति बहुत महत्वपूर्ण है। प्राकृतिक वातावरण के अनुसार मानव अपने को ढालता है, अपना जीवन व्यतीत करता है और उसी के अनुकूल वो खेती करता है, शिकार करता है, पशुपालन और व्यापार भी करता है। यानी पर्यावरण के अनुसार अपने को वह ढालता है। ऐसा फ्रांस के जो भूगोलवेत्ता डिमांजिया हैं उन्होंने कहा है। मानवीय आवास प्रवास, मानवीय अधिवास और प्राकृतिक पर्यावरण का अनुसरण मानव करता है, यानी मानव प्रकृति को अनुसरित करता है, उसको बदलता नहीं। एलिमेंट्स ऑफ ज्योग्राफी में भौगोलिक स्थितियों को फ्रेंच एंड ट्रिवार्ट ने, फ्रेंच एवं ट्रिवार्ट ने भूगोल के अध्ययन क्षेत्र के रूप में उसे विभाजित किया है। भौगोलिक तथ्यों को उनके अनुसार जलवायु, धरातल, पृथ्वी, खनिज पदार्थ, बहती नदी, वनस्पति, पशु, ये सब मानव जीवन को प्रभावित करते हैं। मानव कितना उनको प्रभावित करता है ये विषय नहीं है। उनके अनुसार विशेष मुद्दा है कि जलवायु, धरातल, मिट्टी आदि, नदी आदि, वनस्पति, पशु, ये मानव जीवन को प्रभावित करते हैं, मानव को प्रभावित करते हैं। और इसीलिए उसी के अनुसार मानव की जनसंख्या, बस्तियां, उत्पादन की दशाएं, परिवहन के साधन, व्यापार आदि का निर्धारण होता है। सभी भूगोलवेत्ताओं की विचारधारा में एक निष्कर्ष निकलता है। यदि इन भूगोलवेत्ताओं की विचारधाराओं का अध्ययन किया जाए तो ये स्पष्ट होता है कि मानव इस विषय का केंद्र बिंदु है। मानव भूगोल का केंद्र बिंदु मानव है। मानव पर प्रारंभ से प्रकृति का प्रभाव रहा। जैसा कि आप समझ सकते हैं, प्रारंभ में तो मानव प्रकृति का गुलाम था, तो उसका प्रभाव एक गुलाम के रूप में उस पर पड़ रहा था और धीरे धीरे उसने प्रकृति को वश में करने की कोशिश शुरू की। प्रारंभ से इसका प्रभाव तो रहा, वह प्राकृतिक शक्तियों का समायोजन भी करते रहा। समायोजन का अर्थ यह है कि वह इन प्राकृतिक शक्तियों को, प्राकृतिक जो ताकतें थी उनको अपने साथ लेके उनको चलता रहा। और ऐसा भी हुआ कि वातावरण के समायोजन से उसने अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करनी शुरू की। यानी समायोजन वो कब करता था, यह समायोजन क्यों करता था? जहां पे उसे लगता था उसका हित निहित है। उदाहरण के लिए जैसे मैंने स्वेज नहर की बात यदि करें तो यह एक ऐसा उदाहरण है जिसमें तत्कालीन समाज के लोगों ने, राजनीतिक समाज के लोगों ने सोचा कि स्वेज नहर की लंबाई कम होने से फायदा होगा। तो इस प्रकार प्रकृति के साथ उसने एक तरीके से छेड़खानी की और एक नहर काटी और दो देशों के बीच की दूरी को कम कर दिया गया। अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करना सीखना प्राकृतिक वातावरण के तत्व मानवीय क्रियाओं को प्रभावित करते थे। आखिर ये प्रकृति ही तो थी, या प्रकृति तो है जो हमारे क्रियाकलापों को प्रभावित करती है, यानी हम अपने को प्रकृति के अनुसार ढालते हैं और हर संभव कोशिश करते हैं कि हम अपने हित में देखते हुए प्रकृति के ताकतों में कुछ ऐसा परिवर्तन लाएं जिससे हमारा फायदा हो। उसमें कुछ संशोधन करते हैं, उसमें कुछ समायोजन के साथ उसको अपने को अनुकूल बनाते हैं और इस प्रकार परिवर्तन लाते हैं, लेकिन सबके पीछे उसका अपना हित निहित होता है। इस प्रकार मानव ना तो पूर्ण रूप से प्रकृति पर विजय पा सका और न ही वह प्रकृति को अपने नियंत्रण में कर सका है। यह बिंदु जो है ये बहुत अहम है। मानव न तो प्रकृति को पूर्ण रूप से प्रकृति पर विजय पा सका और न ही वह उस पर नियंत्रण कर सका है।
मानव ने प्राकृतिक वातावरण के एक तत्व के रूप में सांस्कृतिक वातावरण को निर्मित किया, ये तो हम समझते हैं। सांस्कृतिक वातावरण का निर्माण मानव ने प्राकृतिक वातावरण के एक तत्व के रूप में, एक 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 अंग के रूप में उसको लिया है। और इसीलिए मानव को सांस्कृतिक वातावरण का जनक कहा जाता है, यानी उसको जन्म देने वाला, उसके उदय का कारण मानव है। मानव भूगोल के विषय क्षेत्र में मानव जातियाँ, जनसंख्या वितरण, घनत्व, लिंगानुपात, आयु वर्ग, कार्यक्षमता, स्वास्थ्य, इन सबको समायोजित किया गया, इन सबको इसमें पढ़ा जाता है। किसी क्षेत्र में, क्षेत्र विशेष में या किसी प्रदेश में मानव समूह के आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक विकास में प्राकृतिक संसाधनों का मूल्यांकन और नियोजन इसका विषय क्षेत्र है, मानव भूगोल का विषय क्षेत्र है। मैं पुनः दोहरा दूँ, प्राकृतिक वातावरण में मानव जातियाँ आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक विकास में प्राकृतिक संसाधनों का मूल्यांकन, ये मानव भूगोल का एक विशिष्ट क्षेत्र कहा जाता है और ये इसमें सम्मिलित किया गया है। एक अमेरिकी भूगोलवेत्ता हैं अमेरिका के, जिनका नाम है कार्ल सावर। उन्होंने तो भूगोल को सांस्कृतिक भूगोल की ही संख्या दे दी है। उनका कहना है कि सांस्कृतिक भूगोल ही इसका असली नाम है और यह संज्ञा इस विषय क्षेत्र के ध्यान में रखते हुए उचित बैठती है। मानव भूगोल के बदले सांस्कृतिक भूगोल कहना समुचित होगा। उनके अनुसार प्राकृतिक तत्वों के आधार पर संस्कृति का विकास मानव करता आया है। तो संस्कृति का विकास मानव भूगोल का मुख्य विषय क्षेत्र है, ऐसा कार्ल सावर अमेरिकी भूगोलवेत्ता का मानना है। अन्य भूगोलवेत्ताओं में जे एच लेबल और जेलिंस्की, इन्होंने पृथ्वी तथा मानव धर्म एवं मानव मूलों को स्थापित कर कल्याणकारी बनाने वाला विषय मानव भूगोल को बतलाया है। उनके अनुसार मानव भूगोल जो है वह एक कल्याणकारी विषय है, जिसमें मानव प्रकृति को ध्यान में रखकर, प्रकृति के नियमों को ध्यान में रखकर अपने विकास, अपने अपने विकास के लिए अग्रसर बढ़, आगे बढ़ता है और इस प्रकार कल्याणकारी बनाने का उद्देश्य पूरा कैसे हो, यह या कैसे किया जा सकता है, यह मानव भूगोल का विषय क्षेत्र है।
जैसा भी मैंने कहा, कार्ल सावर, उन्होंने मानव भूगोल को एक कल्याणकारी विषय बताया है, क्योंकि उनका कहना था कि मानव भूगोल में हम अपने हित के लिए उसका अध्ययन करते हैं और उसके द्वारा निकले गए निष्कर्ष निचोड़ मानव के कल्याण के लिए होते हैं। तो एक तरीके से कहा जा सकता है कि मानव भूगोल में मानव और पर्यावरण, मानव और प्रकृति, मानव और वातावरण, प्राकृतिक वातावरण, इनके बीच के परस्पर संबंध की मधुरता और खटास, इसका हम इस विषय में अध्ययन करते हैं। Thank you.